नमस्कार। इस वीडियो के माध्यम से आज हम prostate enlargement या बीपीएच की सर्जरी के बारे में जानेंगे कि किन पेशेंट्स में सर्जरी की ज़रूरत होती है और किन पेशेंट्स में हम सर्जरी अवॉइड करते हैं या नहीं करना चाहते हैं और क्या-क्या सर्जरीज़ अवेलेबल हैं, लेजर सर्जरीज़ क्या होती हैं प्रोस्टेट की। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा किन पेशेंट में यूरोलॉजिस्ट डिसाइड करता है कि सर्जरी की ज़रूरत है और किस में अपने को मेडिकल ट्रीटमेंट करना होता है। तो अगर किसी पेश, पेशेंट की अगर पेशाब बिल्कुल बंद हो जाती है, उनमें कैथेटर पड़ जाता है, तो यूजली आमतौर पर अगर ट्रायल के बाद भी अगर फेल होता है, कैथेटर नहीं निकल पाता, तो सर्जरी ही विकल्प रह जाता है। इसमें दूसरा इंडिकेशन होता है अगर बार-बार यूरिन इन्फेक्शन हो रहा है प्रोस्टेट की वजह से, तब सर्जरी करते हैं। अगर ब्लैडर में या पेशाब की थैली में स्टोन बन गया है तब सर्जरी करते हैं। अगर पेशाब रुकने की वजह से किडनी में सूजन आ रही है, हाइड्रोनेफ्रोसिस डेवलप हो रहा है, तो ऑपरेशन होता है। बार-बार अगर ब्लीडिंग होती है तब ऑपरेशन होता है। या दवाइयाँ अगर कोई पेशेंट नहीं लेना चाहता इस चीज़ लिए, या प्रोस्टेट की दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट्स डेवलप हो रहे हैं, या बहुत ज़्यादा पेशाब बच रहा है, सिम्टम्स बहुत ज़्यादा दवाइयों के बावजूद भी अगर सिम्टम्स सीवियर हैं, तो फिर हम सर्जरी का डिसीजन लेते हैं। जो सर्जरी का डिसीजन होता है सिर्फ प्रोस्टेट के साइज पे डिपेंड नहीं कर पाता, यह मेनली पेशेंट के सिम्टम्स पे डिपेंड करता है, उसकी बाकी कोमॉर्बिडिटीज़ मतलब और क्या बीमारियां हैं उस पे डिपेंड करता है। कई बार ऐसा होता है कि सोनोग्राफी में बड़े-बड़े प्रोस्टेट होते हैं, 100 ग्राम, 120 ग्राम, 90 ग्राम, तो भी हम दवाइयाँ चलती रहती हैं क्योंकि उनका फ्लो अच्छा होता है, सिम्टम्स नहीं होता, हम ऑपरेशन ऑफर नहीं करते। कई बार हम 25 और 30 ग्राम के प्रोस्टेट में भी ऑपरेशन करते हैं जिनमें बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है। तो प्रोस्टेट का साइज़ ही सिर्फ क्राइटेरिया नहीं है। इसके अलावा ऐसे भी कुछ पेशेंट्स ग्रुप हैं जिनमें हम सर्जरी बहुत ही ध्यान से करते हैं या सोच समझ करते हैं, जैसे स्पेशली ऐसे पेशेंट जिनको प्रोस्टेट के अलावा और भी न्यूरोलॉजिकल बीमारियां हैं, जैसे पार्किंसंस डिसीज़ है, स्ट्रोक हो चुका है, लकवा मार चुका है या स्ट्रक्चर है, तो उसमें हम यूजली ऑपरेशन बहुत ही केयरफुल इवेल्युएशन के बाद ही प्लान करते हैं। prostate Operation के बारे में एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है, यूजली जो प्रोस्टेट की प्रॉब्लम होती है 50 साल के बाद होती है और यही वह एज ग्रुप है जिसमें बाकी बीमारियां भी होती हैं, जैसे ब्लड प्रेशर हो गया, डायबिटीज़ हो गया, हार्ट डिसीज़ है, स्ट्रोक, पार्किंसनिज्म, तो ये सारे पेशेंट में ये सारी कोमॉर्बिडिटीज़ हो सकती है। तो जब भी हम ऑपरेशन का प्लान करते हैं तो इनका डिटेल्ड वर्कअप, फिजिशियन फिटनेस लेना होता है और ये देखना होता है कि मरीज ऑपरेशन के लिए फिट है कि नहीं है और ऐसी कोई चीज़ तो नहीं है। कई बार पेशेंट ब्लड थिनर पे होता है जिसको हम एंटी प्लेटलेट एजेंट कहते हैं, खासकर ऐसे पेशेंट जिनको हार्ट की बीमारी है, तो ऐसी स्थिति में कई बार हम एंटी प्लेटलेट बंद करते हैं। या अगर मान लीजिए एंजियोप्लास्टी अभी रिसेंटली हुई है, एक साल ही हुई है, ऐसे पेशेंट में हम ब्लड थिनर बंद नहीं कर पाते हैं।
तो ऐसे पेशेंट में हम लेजर सर्जरी ऑफर करते हैं। तो अब इस पे आएंगे कि हम प्रोस्टेट की सर्जरी होती कैसे है। तो प्रोस्टेट की सर्जरी यूजली दो तरीके से की जा सकती है। पहला तो ओपन विधि द्वारा होता है जिसमें पेशेंट के पेट में चीरा लगता है। दूसरा दूरबीन की विधि द्वारा होता है जिसमें हम पेशाब के रास्ते दूरबीन से जाते हैं और प्रोस्टेट को अंदर ही अंदर उसको निकाल देते हैं और पेशाब का रास्ता खुल जाता है और पेशेंट को बहुत ही अच्छा यूरिन पास होता है। यहाँ पे मैं ये बताना चाहूँगा जो नॉर्मल prostate enlargement की सर्जरी होती है और एक जो प्रोस्टेट कैंसर की सर्जरी होती है, दोनों ही अलग अलग होती है, दोनों का ट्रीटमेंट अलग अलग होता है। हालांकि प्रोस्टेट कैंसर की सर्जरी के बारे में मैं यहाँ पे डिस्कस नहीं करूँगा। उसमें यूजली प्रोस्टेट पूरा निकाल दिया जाता है, लेकिन जो नॉर्मल इनलार्जमेंट जिसको बीपीएच बोलते हैं, जिसमें हम दूरबीन द्वारा सर्जरी करते हैं, उसमें प्रोस्टेट सिर्फ अंदर ही अंदर निकाला जाता है, बाहर का खोल या बाहर की परत रह जाती है, ठीक है। और इसमें ओपन सर्जरी आजकल बहुत ही कम हो गई है। आज हमने पिछले दस साल में कोई भी ओपन सर्जरी नहीं की, सारी दूरबीन द्वारा या लेज़र पद्धति द्वारा ही की गई है। बट फिर भी जहाँ पे फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं है या बहुत ही ज़्यादा बड़ा प्रोस्टेट है, दो सौ ग्राम या ढाई सौ ग्राम से ज़्यादा बड़ा प्रोस्टेट है, तो रेयरली इस सिचुएशन में ओपन विधि द्वारा भी सर्जरी की जा सकती है। अब मैं आऊँगा दूरबीन विधि द्वारा सर्जरी के बारे में। इसमें इंडिया में मेनली दो तरीके की सर्जरी होती है। एक कन्वेंशनल TURP surgery होती है और दूसरा होता है लेज़र पद्धति द्वारा सर्जरी होती है। कन्वेंशनल TURP surgery और ये लेज़र सर्जरी दोनों में ही पेशाब के रास्ते दूरबीन से जाते हैं, लेकिन प्रोस्टेट को निकालने का तरीका, मतलब काटने का तरीका अलग अलग होता है। TURP टेक्निक में यूजली इलेक्ट्रिकल करंट होता है जिससे हम प्रोस्टेट को छोटे छोटे पीसेस में काट के बाहर निकालते हैं और अंदर ही अंदर उसको कोर आउट कर देते हैं, जिससे पेशाब का रास्ता खुल जाता है। और जबकि लेज़र की टेक्निक में लेज़र की टेक्निक में दो विधियां होती हैं, या तो हम प्रोस्टेट के जो टिश्यू होते हैं उसको जला सकते हैं, जिसको हम पीवीपी टेक्निक या फोटो वेपराइजेशन ऑफ प्रोस्टेट कहते हैं, जिसमें हम ग्रीन लाइट लेज़र या होल्मियम लेज़र मशीन यूज करते हैं। इसमें ये ऐसे पेशेंट में की जाती है जिनमें ब्लड थिनर्स चल रहे होते हैं, हार्ट की प्रॉब्लम होती है और उनको नहीं रोका जा सकता है। दूसरा होता है HOLEP टेक्निक, इसको H O L E P HoLEP technique. इसमें लेज़र के द्वारा प्रोस्टेट को अंदर ही अंदर पूरा इन्यूक्लिएट किया जाता है और पूरा एज ए होल पूरा निकाला जाता है और उसको फिर बाद में छोटे छोटे पीसेस करके मॉर्सलेशन के द्वारा उसको बाहर निकाला जाता है। बाहरी रूप से दोनों टेक्निक सेम ही लगती हैं, बट ये है कि लेज़र टेक्निक में यूजली ब्लीडिंग के चांसेस कम होते हैं, ब्लड ट्रांसफ्यूज़न के चांसेस कम होते हैं, पेशाब की नली जल्दी निकल जाती है और पेशेंट की रिकवरी फास्टर होती है। और एक या दो दिन के बाद पेशाब के रास्ते की नली निकाल के अगर पेशाब बहुत अच्छे से हो रहा है, फ्लो अच्छे से हो रहा है, तो उसी दिन छुट्टी कर दी जाती है। शुरुआत में ऑपरेशन के बाद शुरुआत में पेशाब में जलन होना, पेशाब के शुरू या आखिरी में खून आना, या जल्दी जल्दी पेशाब आना, या जल्दी जल्दी में पेशाब छूट जाना, ये शुरुआती प्रॉब्लम्स होती हैं जो कि धीरे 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 ठीक हो जाती हैं। धन्यवाद।